हेलो इस्टुएंट वेलकम तो आर ओफिसल यूटूब चैनल आज हम इंग्लिस लिटेचर के फार्म पोईटरी पे जैसा कि मैंने एंब कहा था कि इसकी सीरीज हम लोग लेके आने वाले हैं जो इंपोर्टेंट फार्म पोईटरी एंपोर्टेंट लिटरी टर्म से इस टर्म करेंगे इस तरह हमारी वीडियो आपको कांटिन्यू मिलती रहें जो इसके लिए आपको हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना है और नोटिफिकेशन का बेल बजाना है जैसा कि पुछली वीडियो हमने ओर्ट पे डिसकस किया था हाज हम इसकी एल्जिक बात करेंगे और ऐस इसको आप बेशिकली नोट कर लीजेगा एक जाम में पूछा जाता है कि लैटिन वर्ड है कि ग्रीक वर्ड है तो सबसे इंपोर्टन चींज आपको सामने कि ए ग्रीक वर्ड है जो बेशिकली एल्जिया जिसका मतलब होता है कपलेट में डेट, लव, एंड, वार इस अब देखिए इन इंग्लिस लिटेचर में क्या कहता है एलामेंट फोर दिपार्टेट विलॉफ्ट और ट्रेजिक इवेंड जब विलॉफ्ट के दुकान तो भी छोड़ता है उसके सेंस में अगर कहा जाए अगर ट्रेजिक इवेंड की बात की जाए तो उस सब का मेटर होत है एल जी अब देखिए अगला पॉइंट के देलामेंट आप दे एंसें ट्रोमन लिटेचर वाजमस्ट आप देंट्रोक और मेटरोजिकल इन नेचर अतलब एल जी का नेचर ही होता है लिटाइक टोन में हम जैसे कि इसमें अब लेल जी के हिंदी में हम बात करें तो लोजी कल इस लोजिकल जो नेचर ही इसका सूक होता है ठीक अब देखिए इसकी डिफिनेशन पर YM लोग डिसकस करते हैं किसकी डिफिनेशन क्या हो सकती है और कुछ इंपोर्टर जी की बात करें देखें वार्ट इस एन एल जी एल जी एस इन पेम रिटेन इस रिसपोंस टू देट ओफ पर्शन देखिया इलजीक पोयम होती है जो किसी पर्शन के मिट्व पर लिखी जाती है तो इस्पीकर एक्सप्रेसिस गृप एंड सोरो और जो इस्पीकर होता है कहने वाला या लिखने वाला अपने गृप कुदु को और सोरो को ब्यक्त करता है देप्रेस एंड एड्माइरेशन ओफ देड एंड फाइनली कॉंसोलिंग एंड सोल एक उस पर दुखत ब्यक्त करता है और कुछ डब्लु एड़न की क्लासिकल इन मेमोरी और डबलु बीट्स काफी फाइन एक्जामपल है इस चीज़ का क्योंकि डब्लु एच और ने डब्लु एड प्रबा ने हैं ने हिसे को जो करदो ने होता है तो चारवाहा होता है और उसके रूप में और लिखी जाया अगर उसके रूप में को चारवाहा को कर गाता है किसी याद करके तो पास्टेया क्योंकिंग पस्तेब्लु एग assert है यदि इस सेरे में इसको देखें तो अनिग कुछ fine pastoral lg Milton के लिसे राज एलिक एडॉंसिस एन एर्डॉंड के थाइसिस यह जो होती है काफी फेमस पेस्ट और लिजिए इसके अलावा इंगलिस लिटियर्चर में बेश्ट एक्षाम पलग अलगी की बात करें lg written in country churchyard lg written in country churchyard इसको note down कर लिजिए by Thomas Gray कही एक्जाम में युजी सीनेट और कही टीजी टीटी पीजीटी के भी इसमें पूछे गया है इसकी कुछ फेमस लाइने से हैं the curfied tools the nail of parting day the lowing hair window slowly over the lie the plowman homeward the plow in very way and leave the world to darkness and to me ये देखिए जो Thomas Gray की lg है एक फाइन एक पर्फेक्ट lg का जिसमें दुख व्यक्त करते हैं कैसे चिडियों को गोश्लो को या किस तरह से किसान को इसको बताते हैं कबर पर बैटके अब देखिए इसी तरह कि हमारे आगे वाली पार्ट की भी वीडियो जिसमें मिलती रहें जो लिसने फॉर्म्स और पोईट्री और लिटरी टर्म्स पर जो हमारी वीडियो जाने वाली है इसके लिए इस चैनल को हम सब्सक्राइब करें लाइक और सेयर कर लगे तो आप लोग्या POLby में करें उसमों वीडियो बनाने के अवस्ते कोसिस करेंगे अप मारे कॉमेंट लॉख मेंड इस ब高 अपको कैसे फलक फॉते बागी जिससे में कुछ प्रसाथान मिले कि यागे वीडियो कैसे बनाए जाए ठीक और जो भी सुमारी बाने आप में झाल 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 झाल